जब तक सफल ना हो नींद चैन को त्यागो तुम, जब तक सफल ना हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सेलेक्ट में। साथियों, हमारा जो चैप्टर स्टार्ट होने वाला है वो ग्लैंड होने वाला है, यानी कि ग्रंथि। पिछली क्लास में हमने कंकाल तंत्र पढ़ा दिया था, उसमें थोड़ा सा हल्का सा एक टॉपिक रह गया था पेशी, उसको पहले हम पाँच मिनट कवर करेंगे, उसके बाद ग्लैंड चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। ठीक है, मसल्स डालते हैं यानी कि पेशी, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। मसल्स, सबसे पहला क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है आपको, जो पेशियों के अध्ययन को क्या कहते हैं, पेशियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ओके जी, पेशियों के अध्ययन को अध्ययन को क्या कहते हैं? स्टडी ऑफ मसल्स क्या कहते हैं? मायोलॉजी कहते हैं, मायोलॉजी। ठीक है जी, मायोलॉजी कहते हैं। अब इसमें दूसरा क्वेश्चन क्या बनता है, जो हमारी पेशी होती है, मसल्स होते हैं, इसके अंदर पाए जाने वाला प्रोटीन का नाम बताइए। इसके अंदर पाए जाने वाले प्रोटीन का नाम बताना है आप लोगों को। ओके जी, ठीक है, पेशी में पाए जाने वाला प्रोटीन का नाम, पेशी में पाए जाने वाला प्रोटीन का नाम बताना है। ओके जी, कमेंट करके बता सकते हैं आप। Protein found is muscles, protein found in this muscle, ठीक है, इसका नाम बताना है। इसके दो प्रोटीन पाए जाते हैं पेशी के अंदर, एक तो मायोसिन होता है और एक होता है एक्टिन। एक होता है मायोसिन, मायोसिन और दूसरा होता है एक्टिन। ओके प्यारे बच्चों, मायोसिन और एक्टिन। ओके, यहाँ तक बताओ प्यारे बच्चों, किसी का कोई डर तो नहीं है? ठीक है जी, ठीक है, ओके ओके। अब जिस प्रकार खून का रंग लाल होता है, किसके वर्णक के कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण। उसी प्रकार इसमें पेशी का भी रंग होता है, लाल होता है, वो किस वर्णक के कारण होता है? ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है एग्जाम में, ठीक है। इसका आंसर आप बताएंगे, ठीक है। पेशी का रंग, पेशी का रंग लाल किसके कारण होता है? किसके कारण होता है? आपको बताना किस वर्णक के कारण होता है? मायोग्लोबिन के कारण, मायोग्लोबिन के कारण, मायोग्लोबिन के कारण, के कारण। ये क्या होता है? एक वर्णक होता है। जिस प्रकार खून का रंग लाल होता है, उसी प्रकार किस वर्णक के कारण होता है उसमें? वह हीमोग्लोबिन के कारण। यहाँ पर किसके कारण होता है? मायोग्लोबिन के कारण, ठीक है जी, मायोग्लोबिन। ओके जी, यहाँ तो बताओ प्यारे बच्चों। ठीक है जी, ठीक है। जिस प्रकार मनुष्य के अंदर, एडल्ट के अंदर बोन पाई जाती थी कुल संख्या, उसी प्रकार मसल्स भी पाई जाती हैं। मसल्स की संख्या भी पूछता है एडल्ट के अंदर और शिशु के अंदर, ठीक है। आप लोगों को बताना है। पेशियों की संख्या बताओ, ठीक है जी, ओके ओके। वयस्क में यानी कि एडल्ट मनुष्य में पेशियों की संख्या, पेशियों की जो संख्या होती है वो कितनी होती है? छह सौ उनतालीस होती है, छह सौ उनतालीस होती है। इनकी जो कुल टोटल संख्या होती है वो छह सौ उनतालीस होती है। ओके जी, ओके ओके। अब आ जाते हैं हम शिशु के अंदर। शिशु के अंदर जो कि पेशियों की संख्या वो कितनी होती है? सात सौ प्लस रहती है, ठीक है, शिशु के अंदर।
शिशु में पेशियों की संख्या, पेशियों की संख्या कितनी होती है? 700 प्लस होती है, 700 से अधिक। ओके, यहाँ तक नोट करो प्यारे बच्चों, फिर चलते हैं आगे की तरफ, फिर चलते हैं आगे की तरफ, नोट कीजिए यहाँ तक। हाँ बस होने वाला है खत्म, दो, दो पॉइंट और रह गए, उसके बाद ये मसल्स टॉपिक खत्म हो जाएगा, उसके बाद ग्लैंड कराने वाले हैं, ग्रंथि वगैरह। ठीक है जी, ओके ओके, ठीक है। जिस प्रकार हमारे बॉडी में सबसे लंबी बोन होती थी, उसी प्रकार हमारी बॉडी में सबसे बड़ी लॉन्ग या सबसे बड़ी मसल्स भी होती है। वो कहाँ पाई जाती है? तो यहाँ पाई जाएगी, यहाँ पर सबसे बड़ी हड्डी होगी। हमारी बॉडी में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? फीमर। कहाँ पर पाई जाती है? जांघ में। और वहीं पर क्या पाया जाता है? मसल्स भी पाई जाती है। क्या पाई जाती है? मसल्स भी पाई जाती है। उस मसल्स का नाम बताना है आप लोगों को, ठीक है जी। सबसे बड़ी मसल, सबसे बड़ी पेशी कौन सी है? Gluteus maximus, gluteus maximus, gluteus maximus, ठीक है जी। सबसे बड़ी पेशी पूछेगा वो तो कौन सी होगी? ग्लूटियस मैक्सिमस। ये कहाँ पर पाई जाती है? यहाँ पर सबसे बड़ी हड्डी पाई जाती है जांघ में, फीमर वगैरह होती है ना, वहीं पर पाई जाती है। अब सबसे बड़ी हो गई, अब सबसे छोटी कहाँ पाई जाएगी? सबसे छोटी पेशी, सबसे छोटी पेशी, मसल्स कहाँ पाई जाएगी? सबसे छोटी हड्डी कहाँ पाई जाती थी? कान में। वहीं पर क्या पाया जाएगा? सबसे छोटी पेशी भी पाई जाएगी। ठीक है जी, उस पेशी का आपको नाम बताना है। उस पेशी का नाम है स्टेपीडियस। ये कहाँ पर पाई जाती है? कान के अंदर। यहाँ पर सबसे छोटी बोन पाई जाती है स्टेपिस, वहीं पर पाई जाती है ये पेशी भी, स्टेपीडियस। ठीक है जी, सबसे मजबूत पेशी कौन सी है? ये भी बार बार क्वेश्चन पूछा गया है। सबसे मजबूत पेशी हमारी बॉडी के अंदर आप लोगों को बताना है मैंडिबल, जो यहाँ पर पाई जाती है जबड़े में। ठीक है जी, मैंडिबल। ये कुछ पॉइंट थे मसल के, यहाँ से क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं बार बार। ओके, देखो ग्लूटियस मैक्सिमस का एक और नाम है, उसका नाम है सार्टोस पेशी। सार्टोस पेशी भी इसको ही बोलते हैं, सार्टोस पेशी किसको बोलते हैं? सबसे बड़ी पेशी को। हमारी बॉडी में सबसे बड़ी पेशी को क्या बोलते हैं? सार्टोस पेशी भी बोलते हैं, ग्लूटियस मैक्सिमस भी बोलते हैं। ओके प्यारे बच्चों, आपका ये टॉपिक हल्का सा था पेशी वाला, जो कंकाल तंत्र वाले चैप्टर से रह गया था, इसको हमने कवर कर लिया है। ठीक है जी, अब हम पढ़ने वाले हैं ग्लैंड, एंडोक्राइन सिस्टम। ओके जी, ओके। अब डालेंगे प्यारे बच्चों अन्तःस्रावी ग्रंथि, Endocrine Gland. ओके जी, Endocrine Gland, इसको ही क्या बोलते हैं? अन्तःस्रावी ग्रंथि। और इसी का दूसरा नाम है, इसी का दूसरा नाम है हार्मोन सिस्टम। हार्मोन सिस्टम।
हार्मोन तंत्र। ठीक है जी। ये हार्मोन तंत्र वगैरह क्या होता है या Endocrine Gland वगैरह क्या होती है? हमारी बॉडी के अंदर ग्रंथियां पाई जाती हैं जो कि जैविक क्रियाओं को नियंत्रित करती हैं। जैसे हम क्या खा रहे हैं, कब जगना है, कब सोना है, सारी चीज़ें को कौन करता है? ग्रंथि कंट्रोल करती है। ठीक है, और इसी कंट्रोल नियंत्रण किस पर रहता है? रसायनों के द्वारा होता है। उसी को क्या बोलते हैं? हार्मोन बोलते हैं। ठीक है जी, यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं रहा होगा। इसमें भी बहुत सारे प्रकार हैं, इसको लिख लेते हैं थोड़ा सा। हमारे शरीर में ग्रंथि को, हमारे शरीर में ग्रंथियां पाई जाती हैं, पाई जाती हैं जो कि जैविक क्रियाओं को, जैविक क्रियाओं को नियंत्रण, नियंत्रण रखती है, नियंत्रण रखती है। और इस नियंत्रण को रसायनों के द्वारा, के द्वारा नियंत्रण किया जाता है, किया जाता है। इसी को क्या बोलते हैं? हार्मोन बोलते हैं। किया जाता है, हार्मोन कहलाता है। ओके प्यारे बच्चों, हमारे शरीर में ग्लैंड पाई जाती हैं, वो क्या करती हैं? कब हमें खाना है, कब पीना है, कब जगना है, सारी चीज़ों को कौन, जैविक क्रियाओं को कौन कंट्रोल करता है? ग्रंथि कंट्रोल करती है। और इस कंट्रोल को कौन कंट्रोल करता है? हार्मोन कंट्रोल करते हैं। जूस वगैरह निकलता है, अब बताऊंगा। ठीक है जी, यहाँ तक बताओ प्यारे बच्चों। ओके जी, ओके ओके, हो जाएगा आज की क्लास में नहीं, एक और क्लास लगेगी, उसके बाद ये ग्लैंड चैप्टर हो जाएगा। अब एक क्वेश्चन और बनता है, ग्रंथि और हार्मोन के अध्ययन को क्या कहते हैं?
ग्रंथि प्लस हार्मोन के अध्ययन को क्या कहते हैं? अध्ययन एंडोक्राइनोलॉजी। ठीक है जी, सेम नाम है हिंदी में भी, एंडोक्राइनोलॉजी। ओके प्यारे बच्चों, ठीक है जी। और जो ग्रंथि हार्मोन है, ग्रंथि और हार्मोन का अध्ययन किया था वो किस वैज्ञानिक ने किया था? आप सभी को पता है किस वैज्ञानिक ने किया था? एडिसन ने किया था, एडिसन ने, थॉमस एडिसन ने। ठीक है जी, इसको भी लिख लेंगे आप लोग। ग्रंथि हार्मोन, ग्रंथि और हार्मोन के पिता कौन है? थॉमस एडिसन के नाम से जाने जाते हैं। ठीक है जी, अब चलते हैं हम ग्रंथियों के टाइप। ठीक है, ग्रंथि कितने प्रकार की होती हैं? ओके ओके, यहाँ तक नोट कीजिए, फिर चलते हैं आगे की तरफ हम लोग, फिर चलते हैं आगे की तरफ जी। पीडीएफ प्ले स्टोर पर मिलेगी, प्ले स्टोर पर हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड करना, SelectPur ऑफिशियल, वहाँ से लॉगिन करना आप लोग, और स्टोर के अंदर हमारा कोर्स है उसी के अंदर आपको मिलेगी। ठीक है, पीडीएफ वगैरह। और इसमें पच्चीस, पच्चीस क्लास होनी है टोटल। ठीक है, करीबन सोलह सत्रह हो गई हमारी क्लास, करीबन सात से आठ क्लास हो गई है, और इसके बाद ये Biology पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। ओके ओके ओके, अब डालेंगे ग्रंथि। ग्रंथि कितने टाइप की होती हैं, सारी चीज़ों को हम पढ़ने वाले हैं।
देखो ग्रंथि, ग्लैंड, इसके दो टाइप हैं, एक तीसरा भी टाइप होता है मिश्रित ग्रंथि भी बोलते हैं इसको, ठीक है। कुल टोटल तीन है। वैसे कितने टाइप हैं देखो, पहली है एक्सोक्राइन ग्लैंड, इसको बोलते हैं बाह्यस्रावी ग्रंथि, बाह्यस्रावित ग्रंथि। इसको बोलते हैं एंडोक्राइन, Endocrine Gland, अन्तःस्रावी ग्रंथि। और ये होती है मिश्रित ग्रंथि, इसको मिक्स्ड, मिक्स ग्लैंड बोलते हैं, मिश्रित ग्रंथि, ठीक है जी। अब सबसे पहले देखेंगे बाह्यस्रावी ग्रंथि क्या होती है, अन्तःस्रावी ग्रंथि क्या होती है और मिश्रित ग्रंथि क्या होती है। जो मिश्रित ग्रंथि होती है इसके अंदर केवल एक ही ग्रंथि पाई जाती है, उसको बोलते हैं पैनक्रियाज, यानी कि अग्नाशय ग्रंथि। इसके अंदर ओनली एक ग्रंथि है जो कि मिश्रित ग्रंथि भी है, ठीक है, और दोनों के अंदर आती है, वो बाह्यस्रावी ग्रंथि भी होती है और अन्तःस्रावी ग्रंथि भी होती है। ओके, ठीक है, ओके ओके। जैसे हमारा ये हो गया ग्लैंड हो गया, ठीक है। अब यहाँ से नलिका जा रही है, जैसे आपके आँसू निकल रहे हैं, आपके आँसू बह रहे हैं, तो ये किस ग्रंथि में आता है, यहाँ से एग्जाम्पल पूछता है और ये पूछता है कि ये अन्तःस्रावी ग्रंथि है कि बाह्यस्रावी ग्रंथि है कि किस टाइप की ग्रंथि है। आपको एग्जाम्पल देखना है बड़े प्यार से, ठीक है। अश्रु है वो बाहर की तरफ निकल रहे हैं, वो ब्लड में टच नहीं हो रहे हैं, तो वो कैसी ग्रंथि है, बाह्यस्रावी ग्रंथि, क्योंकि इसमें नलिका की जरूरत होती है। यह कैसी होती है, नलिका युक्त होती है, नलिका युक्त होती है, ठीक है जी, ये नलिका युक्त होती है। ओके ओके, डक्ट फॉल भी बोलते हैं इसे, डक्ट, डक्ट फुल, डक्ट फुल, ठीक है। इसमें जो एग्जाम्पल आता है, उदाहरण कौन कौन से आते हैं, अश्रु।
आंसू वगैरह बहते हैं। और कौन सा आता है इसके अंदर? और इसके अंदर आता है आपका पसीना हो गया। पसीना कैसी ग्रंथि है? बाह्यस्रावी ग्रंथि है, ठीक है, पसीने की ग्रंथि, ग्रंथि, ठीक है जी, अश्रु की ग्रंथि। और कौन कौन सी ग्रंथि आती है इसके अंदर? लार ग्रंथि, लार ग्रंथि, ठीक है प्यारे बच्चों। नीचे की तरफ आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं? हाँ दिख रहा है, ओके कोई बात नहीं, ठीक है। और एक और ग्रंथ है इसके अंदर, दुग्ध ग्रंथि। जो माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है, क्या वो ब्लड में टचिंग में आती है? नहीं, क्योंकि वो अंदर ग्रंथि है और वो क्या करती है, बाहर की तरफ स्रावण होता है उसका। ऐसी लार का, लार क्या ब्लड युक्त है, ब्लड में मिक्स होती है? नहीं होती है, ये बाहर निकलती है, ठीक है। इसको भी नलका की जरूरत पड़ती है। पसीना, आपकी बॉडी से पसीना क्या ब्लड के टच में निकलता? नहीं, इसको भी किसकी जरूरत रहती है? नलका युक्त की। ऐसे ही आंसू, ठीक है। चार उदाहरण है इसके और बहुत ही अच्छे उदाहरण है। यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है कि ये ग्रंथि है, क्या ये बाह्यस्रावी ग्रंथि है? ठीक है जी, ओके ओके, ठीक है ठीक है, ओके। देखो ये हो गया। अब चलते हैं अन्तःस्रावी ग्रंथि में। ये नलका विहीन होती है, नलका विहीन, क्योंकि इसमें नलका की जरूरत नहीं होती और ये रक्त में मिल जाती है, मिल जाती है। देखो नलका विहीन का मतलब होता है डक्टलेस, डक्टलेस, ठीक है जी, डक्टलेस। ये रक्त में कैसे मिल जाती है? क्योंकि इसमें कोई नलका नहीं होती। लीवर वगैरह देखा होगा आपने, यूरिया का, यूरिया वगैरह उसके अंदर निर्माण होता है, ठीक है। और भी बहुत सारे उदाहरण है इसके। पीयूष ग्रंथि हो गया, क्या पीयूष ग्रंथि का स्रावण बाहर की तरफ होता है? क्योंकि उसका जो स्रावण होता है वो ब्लड के अंदर ही मिक्स हो जाता है, ठीक है। इसके भी उदाहरण लिखेंगे, बहुत सारे उदाहरण हैं। आप लिखेंगे पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, इसको ही बोलते हैं मास्टर ग्रंथि, क्योंकि मास्टर ग्रंथि क्यों बोलते हैं? पूरे शरीर का कंट्रोल किस पर होता है? पीयूष ग्रंथि पर होता है। ठीक है जी। और इसके और दो उदाहरण देखेंगे। पीनियल ग्रंथि, पीनियल ग्रंथि ये कहाँ पर होती है? पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क में होती है। पीनियल ग्रंथि भी मस्तिष्क में होती है। जस्ट यहाँ पर, ये हमारा माथा है ना, जस्ट इसके पीछे यहाँ पर होती है पीनियल ग्रंथि। ठीक है, ये भी किसके रूप है? अन्तःस्रावी ग्रंथि है, क्योंकि इसका जो स्रावित स्रावण होता है वो किसमें होता है? डायरेक्ट ब्लड के अंदर घुल जाता है। ओके जी, यहाँ तक बताइए। ओके ओके। और तीसरी लिखेंगे इसमें थायराइड ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, इसी को बोलते हैं अब टू, अब टू। ठीक है जी। एड्रीनल ग्रंथि, एड्रीनल ग्रंथि, ये ग्रंथि वो ही है किडनी के जस्ट ऊपर पाई जाती है, एड्रीनल। इसमें भागो, इसमें इमरजेंसी में जैसे सांप वगैरह दिख गया या आपके सामने जो हाथी वगैरह हो गया या शेर वगैरह हो गया, करो यो भागो, जो भाग जाते हैं ना अचानक से डर के, वो इसी ग्रंथि के कारण होता है, इसी ग्रंथि से हार्मोन निकलता है। ठीक है, अब इसमें और लिखेंगे थोड़ा पराअवटु ग्रंथि इसके अंदर ही आती है, पराअवटु ग्रंथि। ओके जी, ओके, नीचे की तरफ दिख रहा है कि नहीं आप लोगों को? ओके ओके, अभी एक दो पॉइंट लिखे जाएंगे। ठीक है जी, ठीक है, ओके ओके। अब इसमें लिखेंगे छठवां वृषण, वृषण ग्रंथि, टेस्टिस ग्लैंड। ठीक है, टेस्टिस ग्लैंड। एक और आती है इसमें अंडाशय ग्रंथि, अंडाशय, ओवरी ग्लैंड। ठीक है, ये मेल के अंदर होती है टेस्टिस ग्लैंड, और ये ओवरी ग्लैंड किसके अंदर होती है? ये फीमेल के अंदर होती है। ये उदाहरण है इसके, सबको समझाऊंगा मैं। ठीक है, नंबर बाय नंबर लेंगे। पीयूष ग्रंथि क्या होती है डिटेल में पढ़ेंगे, पीनियल ग्रंथि क्या होती है, थायराइड ग्रंथि क्या होती है, एड्रीनल ग्रंथि क्या होती है, परावटु ग्रंथि क्या होती है। ठीक है, वृषण ग्रंथि क्या होती है, इनसे कौन कौन से हार्मोन निकलते हैं, सारी चीजें हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब देखेंगे मिश्रित ग्रंथि में, इसमें एक ही मिश्रित ग्रंथि है, उसका नाम है अग्नाशय ग्रंथि। अग्नाशय ग्रंथि, इसी को बोलते हैं पैनक्रियाज ग्लैंड, ठीक है जी। ये एकमात्र ऐसी मिश्रित ग्लैंड है जो कि अन्तःस्रावी ग्रंथि में भी पाई जाती है, काउंट होती है, और बाह्यस्रावी ग्रंथि में भी काउंट होती है। ये क्वेश्चन पूछा गया है, ऐसी कौन सी ग्लैंड है जो कि अन्तःस्रावी ग्रंथि भी है और बाह्यस्रावी भी ग्रंथि है, उसका नाम है अग्नाशय ग्रंथि, पैनक्रियाज ग्लैंड। ओके, नोट कीजिए प्यारे बच्चों, फिर चलते हैं आगे की तरफ, ठीक है। ओके ओके जी, मिल जाएगी, प्ले स्टोर पर मिलेगी आपको। नोट कीजिए, फिर चलते हैं आगे की तरफ हम लोग, ठीक है। अब सबसे पहले नंबर डालेंगे पीनियल ग्रंथि को, पीनियल ग्लैंड। क्या क्या क्वेश्चन पूछता है, एक तो ये पूछेगा ये इस ग्लैंड में कौन सा हार्मोन निकलेगा, ये कहाँ पर पाई जाती है, इसका वर्क क्या है, और कुछ नहीं पूछने वाला, तीन चीज यही पूछेगा, ठीक है। ओके जी, ओके, ठीक है। पीनियल ग्लैंड डालेंगे, पीनियल ग्लैंड, सेम नाम है पीनियल ग्रंथि, इसी को कहते हैं तीसरी आंख, तीसरी आंख, क्योंकि ये कहाँ पर पाई जाती है, लोकेशन क्या होती है, लोकेशन।
स्थिति कहाँ पर होती है इसकी? मस्तिष्क में, मस्तिष्क में। ठीक है प्यारे बच्चों, इसकी जो, इसको क्या बोलते हैं? तीसरी आंख बोलते हैं। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पाई जाती है, यहाँ पर। ठीक है, और इसकी जो स्थिति होती है वो कहाँ पर होती है? मस्तिष्क में होती है। और इससे जो हार्मोन निकलता है उस हार्मोन का नाम बताएंगे आप लोग। हार्मोन, जो हार्मोन निकलता है उसका नाम है मेलेटोनिन, टोनिन हार्मोन। और इसका जो कार्य है सोने का है, सोने का और जगाने का। ठीक है जी, सोने का और जगाने को क्या करता है ये? नियंत्रण करता है, नियंत्रण। और काम भी है पर ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेता है, सोने और जगाने को नियंत्रण कौन सी ग्लैंड करती है? कौन सी करती है? पीनियल ग्लैंड करती है। कौन सा हार्मोन निकलता है? मेलेटोनिन हार्मोन निकलता है। ठीक है जी, ओके ओके। इसको ही जैविक घड़ी भी बोलते हैं, इसको जैविक घड़ी भी बोलते हैं, जैविक घड़ी भी बोलते हैं, क्योंकि कब उठना है कब जगना है सारी चीजों का नियंत्रण कौन करता है? पीनियल ग्लैंड ही करती है। ओके प्यारे बच्चों, ओके ओके, यहाँ तक नोट कीजिए, फिर चलते हैं आगे की तरफ, आगे की ग्लैंड डालते हैं हम लोग। ओके ओके, अगर आपको कोर्स लेना है तो आपको प्ले स्टोर पर वन नाइन नाइन रुपये में मिल जाएगा। आपको प्ले स्टोर पर क्या करना है आपको बता दूं, प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है SelectPur ऑफिशियल। इस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है, लॉगिन करके, और वहाँ स्टोर में जाके आपको हमारा कोर्स दिख जाएगा, वहाँ से आप बाई कर सकते हैं। ओके।
क्वेरी के लिए नंबर देखो, क्वेरी के लिए नंबर लिखो nine eight nine seven four three one two zero four. इस पर आप अपने डाउट वगैरह या कुछ भी होता है, आपका क्वेरी वगैरह होती है, पूछ सकते हैं। ये मेरा ही नंबर है। ओके जी, ओके, ठीक है, ठीक है। अब डालेंगे पीयूष ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड, इसको क्या बोलते हैं? मास्टर ग्रंथि भी बोलते हैं। ओके ओके, ठीक है जी। अब डालेंगे आप पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है। इसको ही क्या बोलते हैं? इसको मास्टर ग्लैंड यानी कि मास्टर ग्रंथि भी बोला जाता है, कहा जाता है। ऐसा क्या खासियत है इसके अंदर, इसको मास्टर ग्रंथि बोला जाता है? क्योंकि इसके अंदर ये खासियत है, हमारी बॉडी को कंट्रोल करता है, टोटल बॉडी को ये कंट्रोल करता है। और इसके भी पप्पा हैं, कौन कौन है उसको हम आगे बताएंगे, ठीक है। वो कहते हैं मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड, वो आगे की तरफ बताएंगे। यहाँ पर इसको ये टॉपिक चल रहा है ना, हेडिंग, इसको मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं, ठीक है। ओके ओके, इसकी जगह कहाँ पर है? लोकेशन मस्तिष्क में, मस्तिष्क में, हाइपोथैलेमस के पास में, ठीक है, हाइपोथैलेमस के पास में, पास में आपको ये ग्लैंड मिल जाएगी, पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है जी। ओके ओके, इससे जो हार्मोन निकलते हैं कुछ, एडीएच, ठीक है, ADS, TSH, TSH, FSH, FSH, क्योंकि ये बहुत सारे हार्मोनों को निकालती है, ठीक है। तभी इसको क्या कहते हैं, मास्टर ग्लैंड कहते हैं, क्योंकि पूरे बॉडी का कंट्रोल यही पर होता है, ठीक है। ओके ओके, इसकी फुल फॉर्म वगैरह बताऊंगा, इनसे जो निकलने वाले हार्मोन भी बताऊंगा मैं। अब डालेंगे पीयूष ग्लैंड से निकलने वाले हार्मोन। यहाँ तक नोट कीजिए, फिर चलते हैं आगे की तरफ, क्योंकि कम जगह है, तीनों को मैं ऊपर करा देता हूँ। ओके ओके जी, देखो पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन, निकलने वाले हार्मोन एडीएच। एडीएच का काम क्या है? एडीएच, इसका नाम लिखेंगे आप लोग एंटी डायूरेटिक हार्मोन, ठीक है जी। फुल फॉर्म भी पूछ लेता बहुत बार। इसका काम क्या है? इसका काम है प्यारे बच्चों, ये क्या करता है, किडनी को कंट्रोल करता है। ये वृक्क को नियंत्रित करता है। कौन सा हार्मोन करता है? एडीएच हार्मोन, ठीक है जी। वृक्क बोल दो, वृक्क, और इसको किडनी भी बोलते हैं, किडनी। और इसका दूसरा नाम एक और है गुर्दा, भी इसी को बोलते हैं, ठीक है। इसके तीन नाम है, वृक्क, किडनी, गुर्दा, ठीक है। अब डालेंगे दूसरा हार्मोन, दूसरा हार्मोन डालेंगे T S H, T S H, ठीक है जी। थायराइड Stimulating hormone, stimulating hormone, ठीक है। इसका काम क्या है, इस हार्मोन का काम क्या है? इस हार्मोन का काम है ये थायराइड जो ग्रंथि होती है उसको ये क्या करता है, उत्तेजित करता है। जो थायराइड ग्रंथि पाई जाती है, कहाँ पर पाई जाती है? थायराइड ग्रंथि गले में पाई जाती है। किस शेप की होती है? एच शेप की होती है। थायराइड ग्रंथि को उत्तेजित करती है, उत्तेजित करती है। ओके जी, यहाँ तक बताओ प्यारे बच्चों, किसी का कोई डाउट वगैरह? ओके ओके, अब डालेंगे आप लोग F S H hormone. Okay, F S H follicle stimulating hormone, hormone, ठीक है जी, ये होता है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। इसका का, काम क्या है? इसका काम है जो पुरुष होते हैं, महिला होती हैं, द्वितीयक लैंगिक को बनाता है, ठीक है, उत्तेजित करता है। पुरुष हो गया, महिला हो गया, दोनों का द्वितीयक लैंगिक का उत्तेजित कराना, उत्तेजित कराना इस हार्मोन का काम है। एफ एस एच हार्मोन का काम है। ये किस ग्रंथि से निकलता है? पीयूष ग्रंथि से निकलता है। ये बहुत सारे हार्मोन निकलता है, तभी तो इसको क्या कहते हैं, मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं, मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं, ठीक है जी। ओके ओके।
ठीक है जी। एक हार्मोन और होता है, उस हार्मोन को भी लिख लो, एल एच। एल एच जो हमारे माँ हैं वो बच्चों को दूध पिलाती हैं, इस हार्मोन के द्वारा निकलता है, एल एच हार्मोन के द्वारा निकलता है, ठीक है। उसका स्रावण होता है और मासिक धर्म वगैरह भी होते हैं, इसी ग्लैंड के कारण होते हैं, इस हार्मोन के कारण होते हैं, एल एच हार्मोन के कारण। इसका नाम लिखेंगे ल्यूटिनिंग, ल्यूटिनिजिंग, ठीक है, हार्मोन, हार्मोन, ठीक है जी, ओके ओके। ये क्या करता है, दुग्ध का निर्माण कराता है, माताओं के अंदर का निर्माण, और मासिक धर्म में सहयोग देता है, सहयोग देता है, ठीक है जी। कौन सा हार्मोन, एल एच हार्मोन किससे निकलता है, पीयूष ग्लैंड से निकलता है, ठीक है, ओके जी, ओके ओके। आज के लिए इतना ही रखते हैं प्यारे बच्चों। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। अगर आपको कोर्स वगैरह बाई करना है तो हमारी एप्लीकेशन पर जाना है, प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करना है SelectPur ऑफिशियल, ठीक है। लॉगिन करने के बाद आप स्टोर में जाके कोर्स बाई कर सकते हैं। इसका जो प्राइस रहता है वन नाइन नाइन रुपये रहता है, ठीक है जी, ओके। आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। जो थोड़ा सा टॉपिक रह गया ये चैप्टर का, इसको कल कवर करते हैं, ओके।